जानिमानी गाय का लतामंगेशकर का निधन हो गया है। जिन्होंने ना जाने कितने ही कलागारों को संगीत की दुनिया में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। उनके चाहने वाले उन्हें लता दीदी कहकर पुकारते थे। जब लतामंगेशकर महज 13 साल की थी तब उनके पिता की मृत्ती हो गई थी। इसके बाद लतामंगेशकर ने कुछ हिंदी मराठी फिल्मों में अभिने किया। हाला कि उनकी चाहत हमेशा से ही गायक बनने की रही। साल 1947 में वसंत जोगलेकर ने अपनी फिल्म आपकी सेवा में लता को पहली बार गाने का मौका दिया। इस फिल्म के गानों से लता की खूब चडचा हुई। इसके बाद लता ने मजबूर फिल्म के गाने गाए। हाला कि इसके बावजूद लता को हिट गाने की तलाश थी। साल 1949 में लता को वो मौका मिला। फिल्म महल के आएगा आने वाला गीत से। यह फिल्म हिट रही और इसके गाने भी खूब पसंद किये गए। इसके बाद लता ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। लता मंगेशकर ने 30,000 से ज्यादा गाने गए। उन्हें मिले पुरसकारों की बात करें तो उन्हें फ सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। लता मंगेशकर अब भले ही हमारे बीच नहीं है। लेकिन उनके गीत हमेशा हमारे जीवन में मौजूद रहेंगे और उनकी याद दिलाते रहेंगे।